नमस्का दोस्तों दोस्तों अगर हम चाते हैं कि चेहरे की रंगत गहरी ना हो, मुहासे ना आएं, वक्त से पहले चेहरों पर जुरियां आदी ना आएं, तो इसके लिए स्किन की सही तरह से देख बाल करनी होती है जब हम रात को अपने चेहरे पर कोई क्रीम लगाती हैं, तो वो पूरी तरह से हमारे फेस पर काम करती है वैसे तो मार्केट्स में कई नाइट्स क्रीम मौझूद है, लेकिन उनमें बहुत सी केमिकल्स होते हैं, इसलिए वो इतना अच्छा रिजल्ट नहीं देती, और उनके साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप घर पर ही नैच्छरल क्रीम कैसे बनाएं, जो आपको लंबे समय तक जवान बनाए रखेंगी दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या है? आपको दो चमज दूद की मलाई में एक चमज जैतून का तेल मिक्स करना है, आदा चमज ग्लेसरीन और आदा चमज गुलाब जल डालकर अच्छे से मिक्स करना है और फिर इसको एक कंटेनर में स्टोर कर लें, आप इसको रेफ्रिज जिरिटर में रखेंगे तो ये जल्दी खराब नहीं होगा रात को अपने चेहरे को अच्छी तरह से धोग कर मेकप डस्ट आदी साफ कर लीजिए और फिर ये क्रीम लगा कर सो जाईए सुबह उठकर अपने चेहरे को धो लीजिए, इसको अगर आप रेगुलरी यूज़ करेंगे तो आपका चेहरन नैच्रल तरीके से मुलायम और चमकदार बन जाएगा इससे चेहरे की ड्रैनेस भी दूर होगी, चेहरे की दाग धब्बे हटेंगे और चेहरे का रंग भी हलका होगा ऐसा ही एकोर नैट क्रीम हम आपको बनाना बताते हैं इसके लिए आप कुछ बदाम लेकर उसको रात को पानी में भिगो दे और सुबह इनका छिलका निकालकर पीस ले अब इस पेस्ट में आपको नीमू का रस, आदा चम्मस दहीं और एक चुटकी हल्दी डाल दी है और फिर आप इसमें आदा चम्मस चंदन पाउडर डाल के मिलाईए इस पेस्ट को आप स्टोर करके रख लीजिए और हफते में एक या दो बार इसको यूज कीजिए इसके लिए आप रात को चेहरा दो कर सुखा लीजिए और फिर ये क्रीम अपने फेस पर लगाईए दोस्तो ये पेस्ट स्कीन के लिए बहुत ही बेनिफिशल होता है इस क्रीम को अगर आप यूज करेंगे तो आपके फेस पर डेफिनेटली ग्लो आएगा और स्कीन की और भी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी दोस्तो ये दोनों ही क्रीम स्फेस के लिए बहुत ही अच्छी है आप इनको यूज कीजिए इसी के साथ ही दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तो रिष्टदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके धन्यवाद दोस्तो